आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 में PowerShell के जरीए किस तरह Services open कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको Type Here to Search में Type करना है PowerShell मैंने यहाँ पर PowerShell टाइप किया फिर यहाँ आपको दिखाई देंगा Windows PowerShell तो इस पर आकर के आपको Right Click करना पड़ेंगा और फिर Run As Administrator पर किलिक कर देना है उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देंगा यहाँ पर आपको Yes पर किलिक करना है और आप देख सकते हैं Windows PowerShell ओपन हो गया है अब यहाँ पर आपको Type करना है Services.msc और इंटर का बटन दबा देना है आप देख सकते हैं Services ओपन हो गया है कर देना है